सो, नमस्कार, आइए हम लोग Araria Lok Sabha का एक बार एनालिसिस करते हैं शहनवाज जी। सो, इसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से हम ये चुनाव जीत सकते हैं। इंडिया कैंडिडेट जो कि डेफिनेटली शहनवाज आलम, आप यहाँ से चुनाव कैसे जीत सकते हैं, इस वीडियो में हम इसकी बात करेंगे। सात तारीख को हमारे यहाँ वोटिंग है आ, तीसरे चरण में। मैं सजेस्ट करूँगा आप इस वीडियो को 1.5x की स्पीड पे देखिए फास्ट, सो that आप समझ जाइए। और इस वीडियो में हम आपके साथ booth by booth strategy discuss करेंगे कि बूथ बाय बूथ हमें क्या क्या कैसे कैसे काम करना है, सो that कितने कितने वोट किस किस बूथ से हम निकाल सकते हैं, कितने कितने वोट पहले तो किस किस विधानसभा में हमारे हैं जहां से जो निकाल सकते हैं, हमारे कितने हैं, स्विंग कितने हैं, और बूथ बाय बूथ सबका पूरा ब्रेकअप बूथ बाय बूथ आपके साथ हम इस वीडियो के एंड तक देखिए और वो पूरा प्लान आपके साथ हम शेयर करेंगे। आइए शुरू करते हैं। कई बार यहाँ से प्रदीप कुमार जी 2019 में अभी सिटिंग सांसद हैं यहाँ से और अभी भी ये चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ इनकी फोटो देखिए, आगे फोटो देखिए कितनी अच्छी है, है ना। सो ठीक है, आ, सिंपल ये थोड़ा सा पुराना स्टैटिस्टिक्स है, आपको भी पता होगा, बट एक बार फिर से आप देख लीजिए। ओवरऑल एक लाख छत्तीस हज़ार के वोट मार्जिन से हम हारे थे, जो कि डेफिनेटली एनडीए छः लाख अठारह हज़ार इनको मिला, आरजेडी को चार लाख इक्यासी हज़ार मिला। ठीक है, सीट आरजेडी के पास ही थी, चार लाख इक्यासी हज़ार, लगभग एक लाख छत्तीस हज़ार से अपन हारे। जोकीहाट में आप जीते भी थे, जोकीहाट आरजेडी को मिला था लगभग चौवन हज़ार से, तीस हज़ार से अररिया जीते थे। उसी तरह से कई जगह हारे थे, लगभग टोटल चार विधानसभाएं हम हारे थे यहाँ से और दो विधानसभा जीते थे। सो डेफिनेटली इस बार आप कैंडिडेट हैं शहनवाज जी यहाँ से, बहुत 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 शुभकामनाएं। और जीतने का पूरा मंत्र भी आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं, आप इस वीडियो को अगेन लास्ट तक देखिए, मैं इस पर एम्फेसाइज कर रहा हूँ। प्रदीप जी का देख लीजिए फ़ोटो, कितना बढ़िया फ़ोटो इन्होंने लगाया हुआ है। बस अब इनकी फ़ोटो साइड होनी चाहिए। इस बार के एनडीए पार्टनर्स डेफिनेटली हमें पता ही है कौन कौन एनडीए पार्टनर्स हैं। खैर इस पर बहुत ज़्यादा तो इस स्लाइड पे अब क्या डिस्कस करें। सो ओके, यूपीए ठीक है। सो लास्ट के सेवन डेज का Action Plan क्या है हमारा, ठीक है। इसमें मेनली हम आपसे बात करेंगे कि effective polling booth management, last के सेवन डेज का Action Plan. अभी हमारे पास टाइम है लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं है, क्योंकि इतनी बड़ी लोकसभा को हमें कवर करना है तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा, मतलब इसमें अच्छा खासा समय लगेगा। तो सिर्फ लास्ट के सात दिन में आप प्लीज़ ये मत सोच लीजिएगा कि लास्ट के सात दिन में शुरू किया जाए, अभी तो समय है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें अपन बात करेंगे कि कैसे इफेक्टिव पोलिंग बूथ मैनेजमेंट करके हम आठ से बारह परसेंट का वोट अपने लिए निकाल सकते हैं। आप यहाँ से बारह परसेंट से, यहाँ से ये आरजेडी ने सीट हारा था तो बारह परसेंट तक हम सिर्फ पोलिंग डे मैनेजमेंट अच्छा करें बूथ बाय बूथ, वो Action Plan से हम जीत सकते हैं। अभी आप समझ जाएंगे खुद वो चीज़, Micro Voter Targeting करेंगे हम, कैसे करेंगे ये समझ जाएंगे। की टू विनिंग इलेक्शंस, जस्ट आपके साथ ये शेयर करेंगे कि ये एक चीज़ है जो कि आम आदमी पार्टी और बीजेपी करती है, ठीक है, उनके साथ मैंने बहुत क्लोजली काम किया है आ, कि उनका पोलिंग डे मैनेजमेंट बहुत अच्छा होता है। और कई बार जैसे हम जो ओपिनियन पोल सुनते हैं, एग्जिट पोल सुनते हैं, ठीक है, तो इन जनरल जो ओपिनियन पोल में रिजल्ट आ रहा होता है उससे वो अच्छा परफॉर्म करते हैं। बीजेपी भी अच्छा परफॉर्म करती है, आप भी अच्छा परफॉर्म करती है। देखिए दो स्टेट्स में उन्होंने आपने प्रचंड बहुमत से सरकार बना ली, क्योंकि उनका जो पोलिंग डे मैनेजमेंट है ना वो रियली में काफी इफेक्टिव है। और कैसे इफेक्टिव है, कार्यकर्ता ऐसा क्या करते हैं, कार्यकर्ता के लिए एकदम डिफाइंड टारगेट होता है। अभी आइए इस चीज को समझते हैं। तो 2019 में यहाँ से अभी आप जैसे कंटेस्ट कर रहे हैं, 2019 में देखिए एक लाख छत्तीस हजार से ये सीट हारी थी आरजेडी, ठीक है, लगभग 12% vote share. Turnout, voter turnout पैंसठ परसेंट उस समय था, 20 का वोटर टर्नआउट डेफिनेटली कम हुआ। आ, अब जो भी रीजन हो कम होने का, कोविड भी था उस समय, अब वो ज्यादा कुछ कह नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ ठीक है, अब इसको हमें अपने फेवर में बढ़ाना है, वो भी चीज अभी हम आपसे डिस्कस करेंगे, ठीक है। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, पूरा प्लान समझिए। सो लास्ट का पोलिंग डे मैनेजमेंट 8 से 12% बूथ बाई बूथ कैसे करना है, अभी ये समझते हैं कैसे अपन ये सीट जीतेंगे। तो पूरी वोट बैंक तीन टाइप का वोट बैंक है, आपको भी पता है। एक तो आपका वोट बैंक हो गया जो आरजेडी इंडिया गठबंधन का, दूसरा ऑपोजिशन का वोट बैंक जो कि बीजेपी एनडीए का वोट बैंक, और तीसरा स्विंग वोटर्स, ठीक है। स्विंग वोटर्स वो जो कि किसी को भी दे सकते हैं। अब ये तो पता है। अब देखिए हमारे कार्यकर्ता को क्या पता होना चाहिए, हमारे कार्यकर्ता को बूथ बाई बूथ उनको ये पता होना चाहिए कि उनका वोट बैंक कौन है, आरजेडी का कौन वोट बैंक है उनके बूथ पे। देखिए बड़े-बड़े लेवल पे ये सारे नंबर्स अभी इस एनालिसिस करेंगे, आप देखेंगे, आप बोलेंगे कि हाँ ठीक है, ये हमको पता है, core vote bank, swing vote bank, इसमें नया क्या है। नया इसमें ये है कि हमें अपने कार्यकर्ता को उनके बूथ पे बताना है कि कौन-कौन है वो, एग्जैक्टली मार्क करना है, चिन्हित करना है, ठीक है। <clears throat> अगर वो चिन्हित नहीं है ना वो वोटर्स, तो होगा यही जो पिछली बार हुआ था। हमारे कार्यकर्ता चुनाव वाले दिन क्या एक्शन लेंगे वो क्लियर नहीं होता है। आप खुद सोचो, लगभग 2000 पोलिंग बूथ है, हर बूथ पे लोगों को पता तो होता है कि किसको, चलो ये एक अंदाजा होता है कि ये सारे हमारे हैं, लेकिन उन एग्जैक्टली कौन-कौन है, चुनाव वाले दिन इतना सारा काम होता है, एक एक बूथ पे हजार हजार वोटर होते हैं, हमारे कितने कार्यकर्ता हैं, 2-3 कार्यकर्ता, 4 कार्यकर्ता एक बूथ पे हैं, ठीक है। अब भाजपा के देखिए, भाजपा के एक बूथ पे 30-35 कार्यकर्ता है, उसके ऊपर पेड कार्यकर्ता भी है, हजार हजार वोटर पे, उनके पास ये सारा कुछ प्लान में है, आपके पास भी प्लान में रहता है, लिखा हुआ चिन्हित रहता है, हमारे पास नहीं रहता है। तो क्या होता है, चुनाव वाले दिन हमारे कार्यकर्ता एक्ट करते हैं, कुछ लोगों को उन्होंने बुलाया, 4 5 10 घर को फोन किया कि हाँ भाई चलो चलो, जो रीच में है उनके पास गए, उसके बाद बाकी लोगों का आ, फोन किया, लेकिन कुछ ट्रैक नहीं रख पाते। आप खुद सोचिए ना भाई, आपको 300 लोगों का मैनेजमेंट करना है, आप जस्ट याद से कितना कोई कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। चिन्हित होना चाहिए, बूथ बूथ लिस्ट पे चिन्हित होना चाहिए। आठ से बारह परसेंट रिजल्ट क्या होता है, देखिए रिजल्ट अभी आपके सामने, कैसे ये सीट हारी है आरजेडी पिछली बार, ये रिजल्ट अभी आप देखिए यहाँ पे। आइए रानीगंज विधानसभा देखते हैं, ठीक है। ये क्या बताता है, ये सिंपल इस शीट में हम आपको ये बता रहे हैं बूथ बाय बूथ किसका कितना स्विंग रहा है, ठीक है। 19 में एनडीए को यहां से लगभग एक लाख दस हजार वोट मिला, ठीक है। 20 में एनडीए को लगभग पचासी छियासी हजार सतासी हजार वोट मिला। देखिए एनडीए का रानीगंज विधानसभा में तेईस हजार का स्विंग है, मतलब ये जो तेईस हजार लोग हैं ये मिनिमम एनडीए का ये है जो एनडीए के फेवर में है। स्विंग वो है कि इन्होंने 19 में एनडीए को दे दिया था, ठीक है, जो भी रीजन रहा हो, एनडीए के कार्यकर्ताओं ने बीजेपी के कार्यकर्ताओं इनको लेके आ गए, ठीक है, नहीं लेके आते तो नहीं देते। ये आपका क्या है, आपके केस में सड़सठ हजार उन्नीस में आपको आया यहां से आरजेडी को, बीस में देखिए स्विंग पंद्रह हजार का स्विंग था, ठीक है, पंद्रह हजार आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। ये स्विंग मतलब आपका नहीं है, उसी तरह ये स्विंग एनडीए का नहीं, ये स्विंग है, दोनों स्विंग है, ये भी स्विंग है, ये भी स्विंग है। चुनाव वाले समय इस चुनाव में कौन अपनी साइड ला ले आ पाता है, बूथ पे कौन लेके आ जाता है कितने अच्छे से, बस ये उनको वोट दे देंगे। कोर वोट बैंक दोनों में, अभी आगे आइए, टोटल टोटल जो स्विंग एनडीए को मिला था वो एक लाख तैतीस हजार का और इंडिया को एक लाख दस हजार का स्विंग मिला था। अब सिर्फ स्विंग देखिए, स्विंग नरपट Narpatganj Vidhan Sabha में चौवालीस हजार का टोटल स्विंग अवेलेबल है, ठीक है। इसी तरह से विधानसभा बाई विधानसभा, अभी यही चीज आपको हम बूथ बाय बूथ तोड़ के बताएंगे कि हर बूथ में कितना कितना स्विंग है, ठीक है, टोटल कितने स्विंग वोटर्स हैं, कितने कोर वोटर्स हैं आपके और आपके कितने स्विंग वोटर्स हैं, ये बूथ बाय बूथ आपके साथ हम नंबर्स शेयर करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो के आप मीटिंग लिंक है, आप प्लीज आइए। अब क्या है कि हमारे कार्यकर्ता को उनके बूथ का पता होना चाहिए, राइट। अगर उनको उनके बूथ का पता है कि भाई उनके बूथ पे 300 कोर वोटर हैं उनके आरजेडी के और अगले 150 स्विंग हैं, तो टोटल साढ़े चार सौ। तो अब वो बूथ लिस्ट वोटर लिस्ट पे मार्क करना फिर भी इजी है, अगर पता है कि लगभग इतना तक पहुंच रहे हैं कि नहीं पहुंच रहे हैं, अच्छा हाँ और कौन है और कौन है, ठीक है। लेकिन अभी हवा हवाई कुछ पता नहीं है, वो भी अंदाजी फिकेशन में बोल देगा कि हाँ भाई इतने हैं इतने हैं।
कोई चीज डॉक्यूमेंटेड नहीं है, और जो नहीं है डॉक्यूमेंटेड समझ लीजिए चुनाव वाले दिन कैसे वो देगा। मतलब पिछले बार का रिजल्ट सामने है, इस बार स्थिति हमारे फेवर में है, लेकिन हम नहीं करेंगे तो चूक होनी ही है। आपको भी पता है कितना काम रहता है। तो मरे से मरे केस में भी ये तो बेस्ट केस है। चलो आप बोलोगे कि यार इतने संसाधन तो है नहीं हमारे पास कि हम दो लाख तैंतालीस हजार का स्विंग अपने फेवर में लेके आए, ठीक है, डेफिनेटली मानते हैं, इतनी की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है, इसका आधा है ये, ठीक है, एक लाख इक्कीस हजार पूरे लोकसभा में, इतना मैनेजेबल है। अगर हमारे सब लोग काम कर रहे हैं, काम तो कर ही रहे हैं हमारे कार्यकर्ता, अब उनको दिशा दिखानी है। अभी वो कैंपेन कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन कैंपेन से चुनाव नहीं निकाला जाता है, चुनाव पोलिंग डे मैनेजमेंट से निकाला जाता है। और कहाँ कहाँ कितना कितना स्कोप है इस चीज को समझिए। नरपतगंज विधानसभा अगर सिंपल लेते हैं, देखिए 19 में भाजपा को यहाँ, भाजपा का मिनिमम वोट बैंक जो है ना लगभग एक लाख है, 19 वाले में इन्होंने लिया कितना, एक लाख तीस हजार, ठीक है, इकतीस हजार का स्विंग भाजपा को जाके वोट दिया 19 वाले विधानसभा में, ठीक है। अब आपसे हम पिछले स्लाइड में बात किए, यहाँ देखिए कि टोटल चौवालीस हजार का स्विंग अवेलेबल है और उसका आधा बाईस हजार, ठीक है, ये किसी का नहीं है, जो लेके आ गया बूथ पे उसको दे देगा वोट। अब आधा बाईस हजार है और देखो इनके कार्यकर्ताओं ने कितना अच्छा काम किया, इकतीस हजार लोगों को लेके आए हैं। अब जो भी ये लहर कह रहे थे उस समय उन्नीस में था, अभी तो आप भी घूम रहे हैं, आपको भी पता है ग्राउंड पे क्या है। अब इस बार हमें अपने कार्यकर्ताओं को एग्जैक्टली ये बूथ बाय बूथ समझा देना है कि कितना कितना है, उनसे चिन्हित करवा लेना है, सो that कि वो बूथ वोटर लिस्ट लेके काम करें अपना चुनाव वाले दिन। और ये काम चुनाव वाले दिन चिन्हित वाला काम नहीं हो पाएगा, पहले ही करवाना होगा। चुनाव वाले दिन बस वो उसको देख के एक्ट करेंगे। तो आप देखो यहाँ इकतीस हजार का ये लेके आ गए, कितना बढ़िया परफॉर्म किया इन्होंने। यहाँ देखो तेईस हजार लेके आ गए, आधा उन्नीस हजार है, ठीक है, अड़तीस हजार नहीं लेके आए लेकिन तेईस हजार लेके आए, कुल एक लाख तैंतीस हजार अपनी साइड लेके आए। एनडीए का कोर वोट बैंक कितना है बीजेपी का? बीजेपी का अररिया में लगभग पौने पांच लाख का कोर वोट बैंक है, ठीक है। आया कितना वोट? छह लाख बीस हजार वोट आया, ठीक है, लगभग एक लाख पैंतीस हजार वोट ज्यादा आया, ठीक है। आप देखो एक लाख इक्कीस हजार आधा जो हम आपसे बात कर रहे थे उससे ज्यादा ये लेके आ गए हैं अपना। आप देखते हैं या ये वही है, आप देखिए अपना देखते हैं, आरजेडी का देखते हैं। आरजेडी का चार लाख अट्ठारह हजार वोट है, ठीक है, मिनिमम जो वोट बैंक है। आया कितना? चार लाख इक्यासी हजार, बासठ हजार हम एक्स्ट्रा लेके आए हैं पिछले चुनाव में, ठीक है।
बासठ हजार हम एक्स्ट्रा लेके आए हैं, एक लाख इक्कीस हजार तक हम आ सकते थे, लेकिन आए कितने हैं, बासठ हजार लेके आए हैं। अब देखो, अब आप, अब इसको एक बार जैसे आप देखो, आप सोच रहे हो कि ये सब इतना जीरो क्या है, ठीक है। देखो अभी क्या है, फारबिसगंज पे बात करते हैं एक बार, फारबिसगंज विधानसभा, यहाँ आपका मिनिमम वोट बैंक चौहत्तर हजार है, ठीक है, और आपको आया कितना, उन्नीस में भी आपको चौहत्तर ही हजार आया। तो अब आप बोलेंगे कि मतलब एक भी नहीं आया स्विंग, नहीं ऐसा नहीं है, हो सकता है कुछ आया हो स्विंग का और कुछ कोर वोट बैंक नहीं आया उस दिन वोट देने, ले दे के बराबर हो गया, ठीक है, ले दे के बराबर हो गया। उसी तरह यहाँ ले दे के बराबर हो गया, जो मिनिमम आपका दिख रहा है लगभग उतना ही उन्नीस में भी आया, ठीक है। अब जो भी रीजन हो, कार्यकर्ता कितना काम किया उस चुनाव में, अगर आपने उस समय काम किया था तो आपको जानकारी होगा, नहीं तो जो भी रीजन हो। देखो अभी मुद्दे की बात यह है कि इतना हम ला सकते हैं एक्स्ट्रा, यहाँ पे इतना हम ला सकते हैं एक्स्ट्रा, यहाँ बाईस हजार हम नरपतगंज विधानसभा में ला सकते हैं एक्स्ट्रा, मुश्किल नहीं है क्योंकि ये स्विंग है, चौवालीस हजार नहीं टारगेट करना, चलो बेस्ट केस है, इतना तो एक लाख इक्कीस हजार तक तो अपन पहुंच ही सकते हैं। यहाँ मिनिमम जहां हम साठ हजार बढ़े हैं, डेढ़ लाख हम बढ़ सकते हैं, डेढ़ लाख बढ़ सकते हैं, और ये यही समय है, सही समय है। अब हमें कार्यकर्ता को उनके बूथ पे बता देना है कि बेटा आपके भाई साहब आपके बूथ पे देखो ये इतने स्विंग हैं, टोटल इतने कोर हैं आपके बूथ पे, ये तीन सौ जो वोटर हैं ये आपके वोटर हैं, हमारे वोटर हैं, और ये हमारे दो सौ स्विंग वोटर हैं नंबर। अब उन्हीं से पूछना है कि आप उनको चूंकि जानकारी है वो बताएंगे कि आप बोलिए कि टोटल पाँच सौ हमारे इस बूथ से निकलेगा, साढ़े छह सौ निकलेगा, कहाँ कहाँ से निकलेगा, तो वो बताने लगेगा कि सर ये है, सर ये है, सर ये है, सर ये वाला देगा, ये वाला देगा। तो चिन्हित करो भाई, बूथ लिस्ट लेके बैठो, बताओ देखो कितना आया, टोटल कितना आया, टोटल कितना आया। इस तरह से करके जब वो एक बार ये काम कर लेंगे ना, तो उसके बाद ये बूथ लिस्ट वही लेके चले जाएंगे अपने साथ, ठीक है, ये बूथ लिस्ट वही लेके चले जाएंगे। चुनाव वाले दिन सोचिए कितना आसान से काम होगा। अब अभी क्या है कि वो ऐसे ही बैठे हुए हैं, किसी को दस लोगों को फोन किया, पांच ने बोला कुछ भी निगेटिव बोल दिया तो सामने वाले का मनोबल टूट जाता है। नहीं तो पंद्रह बीस फोन करते करते आ, होता यह है कि कुछ आए कुछ नहीं आए, अब कौन कौन नहीं आया दोबारा हौच पौच हो जाता है। लेकिन सब कुछ अगर आपके पास लिखा हुआ है, बूथ लिस्ट में, वोटर लिस्ट में बना हुआ है, चिन्हित किया हुआ है, तो आपके साथ भी तो इजी है ना भाई। उसी बूथ लिस्ट में अरे हाँ चलो इसका क्या हुआ, हाँ भाई नहीं आया था, हाँ भाई चलो भाई तुम तुम आ, आपका क्या हुआ सर, आप आ जाइए, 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 चुनाव निकल जाएगा अपना आराम से, डेढ़ लाख का मार्जिन निकाल लेंगे हम, ठीक है।
ठीक है, सो डेफिनेटली नीचे दिए डिस्क्रिप्शन में मीटिंग लिंक है, प्लीज़ हम लोग इस पे एक्ट करते हैं और अपने कार्यकर्ताओं को दिशा दिखाते हैं कि कैसे उनको, उनके बूथ का क्या टारगेट है भाई। क्योंकि भाजपा, देखिए भाजपा ऐसे ही काम करती है और कर रही है, मुझे पता है, तो हम नहीं करेंगे वो लोग कर लेंगे, कर रहे हैं मतलब कर लेंगे नहीं, कर रहे हैं वो ऑलरेडी, उनका यही चल रहा है। इस बार अपने पास सब कुछ है और हमें ये निकालना है अररिया सीट, ठीक है। इसी में बिहार की Playlist है, वहाँ पे और भी दूसरे वीडियोस, दूसरे सीट्स के वीडियो हैं, आपको अपने उन लोगों को भी भेजिए आप प्लीज़, और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए सीट बाय सीट। और भी सीटों का मैं स्टडी कर रहा हूँ, इस बार निकालना है सर सीट, डन।